Anuchhed - Lekhan Paragraph Writing. अपने विचारों को क्रम से, संक्षेप में और एक ही अनुच्छेद में लिखना Anuchhed - लेखन कहलाता है। इससे रचनात्मक शक्ति का विकास तो होता ही है, साथ ही भाषा पर भी पकड़ मजबूत होती है। अनुच्छेद लिखते समय ध्यान देने योग्य बातें। भाषा सरल हो, साथ ही वाक्य छोटे-छोटे तथा सार्थक हों। विषय विशेष पर भली भांति विचार करके लिखें, किसी बात को न दोहराएं। अनुच्छेद में विचार क्रम से लिखें। आइए कुछ अनुच्छेद पढ़ते हैं। हम पिकनिक पर गए। स्कूल से शनिवार को पिकनिक ले जाने का कार्यक्रम बना तो मुझे आनंद के कारण रात भर नींद नहीं आई। सुबह आठ बजे स्कूल पहुंचकर वहां से स्कूल बस द्वारा हम सब पहुंचे वर्ल्ड्स ऑफ वंडर। वहां पहुंचकर हम लोग पंक्ति बनाकर अंदर गए। हमारे हाथ पर लाल पट्टी बांध दी गई। हम पहले बतख वाली रेलगाड़ी पर चढ़े, फिर कैटरपिलर की सैर की। बिजली से चलने वाली गाड़ियों में बैठकर तो बड़ा मजा आया। जब कोई टक्कर भी मारता तो हम हंस पड़ते। फिर हम हवाई जहाज पर चढ़े, मोटरसाइकिल भी चलाई। एक के बाद एक झूलों पर चढ़ने में बहुत मजा आ रहा था कि तब तक दो बज गए। मेजों पर हमारे लिए मजेदार खाना सजा था। हमने मिलकर खाया। मैम ने सीटी बजाई कि अब बस, चलो बाहर बस तैयार है। दोस्तों के साथ ऐसी मनोरंजक पिकनिक का आनंद जबरदस्त रहा। मेरा प्रिय त्योहार। भारत त्योहारों का देश है। यहाँ प्रत्येक महीने कोई न कोई त्योहार आता ही रहता है। दिवाली, दशहरा, ईद, क्रिसमस, राखी, होली आदि त्योहारों की मैं उत्साह से प्रतीक्षा करता हूँ, पर होली मुझे सबसे अधिक पसंद है। पिचकारियों में पानी भरकर सब पर फेंकने में मुझे बड़ा आनंद आता है। हमारे बहुत से मित्र तथा संबंधी हमारे घर आते हैं। हम एक दूसरे को रंग लगाते हैं। हम घर में ही हल्दी, चंदन, टेसू, चुकंदर से रंग बनाते हैं। माँ ढेर सारी गुजिया के साथ और भी बहुत से पकवान बनाती हैं। सबके साथ मिल बांटकर खाने में बड़ा ही आनंद आता है। सुबह से शाम तक बस आनंद ही आनंद रहता है।